इस वीडियो को शुरुआत करने से पहले मैं सबसे पहले आप लोग से ये कहना चाहता हूँ कि मेरा इस वीडियो को बनाने का मकसद ये नहीं कि लोगों को ठेस पहुंचाना, उनका जाति, धर्म या फिर किसी भी व्यक्ति को मेरा ठोस पहुंचाना मेरा उद्देश्य नहीं है। मैं सिर्फ इस वीडियो के माध्यम से लोगों को जानकारी देना चाहता हूं कि आखिर हम लोग के साथ में क्या हो रहा है। हेलो my dear friends, कैसे हैं आप सभी को मेरे ओर से प्यार भरा नमस्कार और जय यीशु। सबसे पहले आप लोग से पूछना चाहता हूं कि क्या आप लोग रिसेंटली कुछ दिन पहले Asam में हम लोग का जो Christian School सब है, जो रिलीजियस बिशप लोग हैं, जो फादर्स, सिस्टर्स और ब्रदर्स लोग हैं, जो लोग की लोगों का सेवा कर रहे हैं और वहाँ पे जो स्कूल सब है उनके साथ में अभी क्या हो रहा है, क्या आप लोग जानते हैं दोस्तों? अगर आप लोग को नहीं पता तो आज मैं आप लोग को इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देना चाहता हूँ कि अभी फ़िलहाल कुछ दिन पहले Asam में क्या हुआ है और क्या हो रहा है, आप लोग को मैं इस वीडियो के माध्यम से जानकारी देना चाहता हूं। तो आप लोग वीडियो को अंत तक देखिए, मैं दिल से रिक्वेस्ट करता हूं। अगर आप लोग अंत तक नहीं देखोगे तो आप लोग समझ नहीं पाओगे कि वहां पे फ़िलहाल हम लोग का जो भी मिशनरी स्कूल सब है। आप लोग को पता होगा कि Asam में BJP का सरकार चल रहा है। तो कुछ दिन पहले क्या हुआ था कि BJP रूलिंग पार्टी का एक बड़ा नेता ने यही घोषणा किया था कि कुछ दिन के अंदर में, कुछ चंद समय में जो भी Christian School सब हैं वो स्कूल में से और वो स्कूल में जो भी फादर्स हो या फिर ब्रदर्स या फिर कोई भी रिलीजियस पढ़ाने के लिए जाते हैं, उन लोग को क्या करना है, वो स्कूल से सबसे पहले जितना भी मिशनरी, जितना भी Christian School सब है वो स्कूल सबसे सबसे पहले क्या करना है कि जो भी स्टैच्यू है, जो जीसस का स्टैच्यू हो गया, जो माता मरियम का स्टैच्यू या फिर और कुछ और कोई सेंट और कोई संत या फिर और कोई सेंट का भी स्टैच्यू है, तो क्या करना है, वो सिंबल्स आपको आपको वहाँ से सबसे पहले हटा देना है। और जब भी जो भी फादर हो या जो भी फादर्स हो या फिर ब्रदर्स या फिर सिस्टर्स, कोई भी कोई भी धर्मगुरु हो, स्कूल में पढ़ाने के लिए जाते समय क्या करना है, जो रिलीजियस सिंबल सिंबल होता है, जो हम लोग का जो क्रॉस होता है, वो क्रॉस को पहन के नहीं जाना है। ऐलान कर दिया था दोस्तों BJP रूलिंग पार्टी का एक बड़ा नेता है। कुछ दिन के अंदर में सब कुछ खाली करने के लिए बोला गया था। और यहाँ तक कि इतना भी हो गया था कि वहाँ के कुछ लोग हैं जो कि एक स्कूल में, एक जो हम लोग का मिशनरी स्कूल में पोस्टर भी छाप दिए थे कि कुछ दिन के अंदर में आप लोग अगर ये सब कुछ नहीं किए तो हम आपका स्कूल को अटैक करेंगे और तोड़फोड़ करेंगे, सब कुछ करेंगे बोल के पोस्टर में छाप दिए थे दोस्त, पोस्टर छापा गया था दोस्तों। तो आखिरकार क्या होता है कि उस स्कूल में भी फोर्स लगा लग जाते हैं उस स्कूल को प्रोटेक्शन देने के लिए सरकार के तरफ से, यानी कि सुरक्षा के लिए सुरक्षा बल भेजा गया था उस स्कूल को सुरक्षा करने के लिए दोस्तों। तो और ये भी सुनने में आ रहा था कि जितने भी मैजिक मैजिक यानी कि मैजिक हीलिंग सिस्टम जो कि हम लोग का जो पास्टर लोग होते हैं, प्रोफेट लोग होते हैं, वो लोग जो हीलिंग करते हैं, चंगाई करते हैं, वो सब कुछ भी ऐसा सुनने में आ रहा था कि उस स्टेट से बैन करने के लिए बोला जा रहा है, ऐसा भी सुनने में आ रहा था दोस्तों। मैं इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को यही कहना चाहता हूँ कि क्या एक स्कूल में एक एक जो हम लोग का क्रिश्चियन मिशनरी स्कूल सब है, बहुत बहुत दिन से, बहुत पुराना स्कूल सब है, बहुत दिन से, जबकि शायद हम लोग भी पैदा नहीं हुए थे तभी से उस स्कूल में जितना भी हम लोग का मिशनरी स्कूल सब है वहाँ पे हम लोग का रिलीजियस जो मूर्ति सब है, जो हम लोग का जीसस क्राइस्ट का मूर्ति या फिर माता मरियम का मूर्ति या फिर कोई सेंट का मूर्ति, बहुत पुराना, बहुत सदियों से पहले वहाँ पे लगा हुआ है दोस्तों, रखा जा रहा है। और वो एक हम लोग का धार्मिक सिंबल है, हम लोग मानते हैं। और हम कहीं पर भी जाएं, हम लोग अपना जो धर्म का जो सिंबल होता है उसको पहन सकते हैं दोस्तों, क्योंकि हम लोग का जो भारत का जो संविधान है वो संविधान यही कहता है कि आप अपना, आप कोई भी धर्म को आप बेहिचक मान सकते हैं, उसमें कोई भी रुकावट नहीं है, कोई भी आपको मना करने वाला नहीं है। लेकिन अभी धीरे धीरे पता चल रहा है कि यहाँ तक कि वो जब स्कूल जाते समय सिंबल जो हम लोग का क्रॉस है, क्रूस है, रोजरी है, उसको भी पहनने के लिए मना कर दिया जा रहा है। और जो मूर्ति साहब है उसको भी, हम लोग का जो मूर्ति साहब है उन सबको भी हटाने के लिए आदेश दिया जा रहा है। तो आप लोग समझ सकते हैं कि हम लोग के साथ में अभी क्या बीत रहा है। आप लोग समझ सकते हैं कि हम लोग के साथ में अभी क्या बीत रहा है। ये सब कुछ करके जो सिंबल सब हैं वो सबको हटा के क्या कुछ मिलेगा ज़िंदगी में, क्या कुछ मिलेगा? कुछ मिलने वाला नहीं है। ज़िंदगी एक बार मिला है, आज हम लोग आए हैं इस दुनिया में, तो कल एक दिन आएगा कि हम इस दुनिया से छोड़कर चले जाएंगे। तो इसमें हमको क्या फ़ायदा मिलने वाला है? कुछ मिलने वाला नहीं है दोस्तों। मानव सेवा ही ईश्वर का सेवा है। हम अगर एक दूसरे का सेवा करेंगे तो वही ईश्वर का सेवा है। और हम किसी धर्म का जो, किसी धर्म का जो सिंबल है या फिर कोई भाई या फिर बहन अगर अपना धर्म को मान रहा है, किसी तरह से भी वो मान रहा, मना करेंगे या फिर उनका जो चर्चेस में तोड़ फोड़ करेंगे, स्कूल सबको तोड़ फोड़ करेंगे, क्या मिलेगा? कुछ मिलने वाला नहीं है। ऐसा एक दिन आएगा कि भगवान आपको ना ही माफ़ करेंगे, ना ही आपको स्वर्ग राइज में जगह मिलेगा, कहीं पर भी जगह मिलने वाला नहीं है। दोस्तों, आप लोग को एक बात बताना चाहता हूँ, हम लोग का जो सरकारी स्कूल सब है या फिर अस्पताल हो या फिर कहीं पर भी कोई भी सरकारी जगह है या कोई भी सरकारी जगह है, वहाँ पर आप लोग देखे होंगे हम उनका जो भगवान है, कोई ना कोई भगवान का वहाँ पर मूर्तियाँ है, फ़ोटो है। स्कूल, सरकारी स्कूल सब में भी फ़ोटो सब, फ़ोटोस वगैरह है और अस्पताल सब में भी आप लोग देखे होंगे कि मूर्तियाँ सब है और कहीं भी सरकार, कोई भी सरकारी जगह हो वहाँ पर आप लोग को देखने के लिए मिलेगा कि हम लोग उनका जो मूर्तियाँ या फिर स्टैचू या फिर फ़ोटोज़ वगैरह आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। लेकिन उनको विरोध करने वाला कोई नहीं है। विरोध भी हम लोग क्यों करें? विरोध करके क्या मिलेगा? अगर एक दूसरे को विरोध करते रहेंगे ज़िंदगी भर तो कब हम लोगों का सेवा करेंगे? कब हम लोग अपना ज़िंदगी को एक अच्छा ज़िंदगी की तरह जिएंगे? क्या फ़ायदा है विरोध करके, क्या मिलेगा? कब ना ही कभी हम लोग विरोध किए हैं और ना ही हम लोग कभी विरोध करेंगे। क्या मिलेगा? कुछ मिलने वाला नहीं है दोस्तों। और आप लोग देखे होंगे कि जो भी सरकारी स्कूल होता है, अस्पताल या फिर कोई भी जगह हो, वहाँ पे सभी धर्म के लोग होते हैं, सभी धर्म के लोग जाते हैं। स्कूल में सभी धर्म के लोग पढ़ाई करने के लिए जाते हैं, अस्पताल में सभी धर्म के लोग जाते हैं, जो सरकारी जगह सब होता है वहाँ पे सभी धर्म के लोग जाते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं होता है। अभी फ़िलहाल जो BJP का रूलिंग चल रहा है, बीजे BJP का जो सरकार चल रहा है, इसमें उनको क्या दिक्कत हो रहा है कि जो स्कूल सब है, स्कूल सब से उन सबको हटाने के लिए बोला जा रहा है। क्या मिलेगा? कुछ मिलने वाला नहीं है। आज वहाँ पर हो रहा है तो कल को शायद हम लोग का यहाँ पे भी हो सकता है। हम किसी भी व्यक्ति को, किसी भी धर्म के किसी भी लोग को हम इस वीडियो के माध्यम से हम हम लोग का आ, किसी भी व्यक्ति हो या फिर धर्म हो, किसी भी जाति जात पात कुछ कोई भी लोग को हम इस वीडियो के माध्यम से हमारा मकसद ठोस पहुंचाना नहीं है, बस इतना हम लोग जानकारी देना चाहते हैं कि क्या हम लोग के साथ में अभी फ़िलहाल हो रहा है। क्योंकि दोस्तों हम किसी दूसरे व्यक्ति को ठोस पहुंचा के उसका धर्म के बारे में ठोस पहुंचा के या फिर उसका उसका धर्म के बारे में ठोस पहुंचा के उसका धर्म के बारे में अन्याय करके क्या मिलने वाला है? कुछ नहीं मिलने वाला है दोस्तों। आज वहाँ पे हो रहा है, कल के कल हम लोग के साथ में भी, हम लोग का यहाँ पर भी हो सकता है। इसलिए जितने भी मेरे भाई बहन लोग वीडियो को देख रहे हैं, आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा और सतर्क रहिएगा, एकजुट होकर रहिएगा, ताकि कभी भी किस, किसी समय हम लोग के साथ में कुछ भी हो सकता है दोस्तों। तो इसके लिए आप लोग को तैयार तैयार रहना ज़रूरी है और हमेशा प्रार्थना करना ज़रूरी है ताकि हम लोग के साथ में ये ना हो। अगर ये हो, उनके साथ में भी अगर हो रहा है तो ये प्रार्थना ये करना है कि जल्द से जल्द सब कुछ ठीक हो जाए, सही हो जाए और सब कोई अपना अपना ज़िंदगी को अच्छी तरह से जिए, ना ही किसी का धर्म को ठोस पहुँचाए, ना ही किसी व्यक्ति को अपना, ना ही किसी व्यक्ति को ठोस पहुँचाए। तो इसके लिए हमको हमेशा तैयार रहना है दोस्तों और हमेशा प्रार्थना करते रहना है कि ये जो कुछ भी अभी हो रहा है, जो कुछ भी घट रहा है, जितना जल्दी हो सके ये हट जाए और लोग एक शांतिपूर्ण ज़िंदगी जिएं दोस्तों। यही हम लोग चाहते हैं और यही हम लोग कामना करते हैं। तो चलिए फिर हम लोग मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो के साथ। अगर इस वीडियो में मैंने कुछ भला बुरा किसी को अगर बोल दिया हूँ तो उसके लिए भी मैं आप लोग से माफ़ी चाहता हूँ। जितने लोग भी मेरा वीडियो को देख रहे हैं, मैं चाहता हूँ कि इस वीडियो को आप लोग जितना हो सके आप लोग शेयर कीजिए ताकि लोग देखें, लोग जानें और सतर्क रहें और हमेशा प्रेयर करते रहें दोस्तों। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।